हेलो प्यारे प्यारे दोस्तों, आज की हमारी कहानी का नाम है आम जैसा बनूँगा। बहुत ही मज़ेदार कहानी है ये। तो चलिए सुनते हैं खुद आम के मुंह से। एक बाग था, उसमें आम और अंजीर के पेड़ थे। बच्चे हर रोज बाग में खेलने जाते। वे आम के पेड़ पर चढ़ते और खूब सारी मस्ती करते, रसीले आम तोड़कर भी खाते। अंजीर का पेड़ छोटा था, उसे आम की खुशहाली देखकर बहुत कुढ़न होती। वह बात बात पर चिढ़ जाता। यही कारण था कि उस पर ना तो कोई बच्चा चढ़ता था और ना ही कोई पक्षी घोंसला बनाता था। अंजीर के फल पकते और गिर जाते। बच्चों ने तो उसे भुला दिया था। एक दिन मधुमक्खियों का एक झुंड आया और उन्हें अंजीर का पेड़ बहुत पसंद आया। रानी मक्खी ने अंजीर के पेड़ पर छत्ता बनाने की योजना बनाई, लेकिन अंजीर के पेड़ ने कहा, खबरदार जो तुम सब मेरे पास भी आई। मधुमक्खियों ने अपना छत्ता आम के पेड़ पर बनाना चाहा तो आम ने उनका भरपूर स्वागत किया। कुछ दिन बाद एक लकड़हारा आया। वह आम का पेड़ काटने लगा, लेकिन मधुमक्खियां तो उसकी मित्र थीं। उन्होंने भिन भिनाकर लकड़हारे को भगा दिया। जब लकड़हारे की नज़र अंजीर के पेड़ पर पड़ी तो वह खुश हो गया, क्योंकि उस पर तो कोई छत्ता ही नहीं था। लकड़हारा अंजीर का पेड़ काटने लगा। पेड़ दर्द से कराह उठा। उसने मदद मांगी, लेकिन मधुमक्खियों ने इनकार कर दिया। आप ही बताओ दोस्तों, क्यों इनकार किया होगा? लेकिन आम के पेड़ ने कहा, अंजीर भी हमारा पड़ोसी दोस्त है, उसके पके फल बहुत से पशु पक्षियों के काम आते हैं। बस फिर क्या था, मधुमक्खियां लकड़हारे पर हमला कर बैठी। लकड़हारा भाग गया। अंजीर ने सोचा, हम सबको मिलकर रहना चाहिए। तो आप ही बताओ दोस्तों, ऐसा अंजीर को अब क्यों लगा? आम के पेड़ ने बहुत अच्छा काम किया ना? और आम से सुनकर आपको कहानी मज़ेदार लगी ना? बताओ बताओ।